दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं FD के लेटेस्ट interest rate के बारे में, जहां पे हम चौदह, 14 डिफरेंट बैंक के FD के interest rate को डिस्कस करेंगे। तो अगर आप बैंक वगैरह में FD करना चाहते हैं तो आज की जो ये वीडियो है वो आपके काम की हो सकती है। जहां पे मैंने तीन डिफरेंट कॉलम लिया है। पहले कॉलम में है बैंक नेम, दूसरे कॉलम में है नॉर्मल FD रेट्स, यानी कि जिनका उम्र 60 साल से कम है, अगर वो FD करना चाहते हैं तो उनको कितना FD के ऊपर interest rate मिल सकता है। और यहाँ पे थर्ड कॉलम में है सीनियर सिटीजन FD रेट्स, यानी कि जिनका उम्र 60 साल से ज़्यादा है, अगर वो FD करना चाहते हैं तो उनको FD के ऊपर कितना interest rate मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं FD के पीरियड की बात कर लूँ तो यहाँ पे हमने सिंपली दो पीरियड लिया है कि अगर आप तीन साल का FD करेंगे तो आपको कितना interest rate मिलेगा और यहाँ पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो आपको कितना interest rate मिल सकता है। दोनों ही केसेस में तीन साल और पाँच साल के FD के रेट्स को हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, चौदह डिफरेंट बैंक के FD रेट्स को। तो यहाँ पे हम वन बाय वन सारे बैंक के FD के रेट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं SBI बैंक के FD के रेट्स की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो यहाँ पे अगर आप SBI के बैंक में तीन साल के लिए FD करेंगे तो आपको 5.45% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाएगा, यानी कि सालाना आपको 5.45% का इंटरेस्ट मिल जाएगा। और वहीं अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो आपको साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन से, आपका उम्र साठ साल से ऊपर है, तो यहाँ पे अगर आप SBI के बैंक में तीन साल का FD करेंगे तो आपको 5.95% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाएगा। और वहीं अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो यहाँ पे आपको 6.30% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप HDFC बैंक में FD करना चाहते हैं तो यहाँ पे अगर आप तीन साल के लिए FD करेंगे, अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है उस केसेस में, तो आपको साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं अगर आप पाँच साल के FD करेंगे तो 5.70% पर एनम का इंटरेस्ट यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है और HDFC बैंक में FD करना चाहते हैं तो तीन साल के FD के ऊपर आपको छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं अगर आप पाँच साल के FD करना चाहते हैं तो आपको 6.20% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं ICICI बैंक के FD की बात कर लूँ तो सिमिलर टू HDFC बैंक की है। यहाँ पे भी अगर आप नॉर्मल पर्सन है तीन साल का FD करेंगे तो साढ़े पाँच परसेंट का ब्याज, और यहाँ पर अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो 5.70% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। और अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो तीन साल के FD के ऊपर छः परसेंट और यहाँ पे अगर आप पाँच साल के FD करते हैं तो 6.20% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं बात कर लूँ bank of baroda के FD की, तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है, आपका उम्र साठ साल से अंदर है और यहाँ पे आप bank of baroda में FD करना चाहते हैं तो भले ही आप तीन साल के FD करें या तो पाँच साल का FD करें, आपको जो interest rate है वो साढ़े पाँच परसेंट का ही मिलने वाला है। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है और bank of baroda में FD करना चाहते हैं तो तीन साल के FD के ऊपर आपको छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं अगर आप पाँच साल के FD करेंगे तो आपको six point six point one five percent per annum का इंटरेस्ट मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं kotak mahindra बैंक के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो भले ही आप तीन साल के FD करें या तो पाँच साल का करें, आपको 5.90% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो यहाँ पे भी अगर आप bank of baroda में तीन साल के FD करेंगे या तो पाँच साल का करेंगे तो जो interest rate है वो आपको 6.40% पर एनम का ही मिलेगा दोनों ही केसेस में।
उसके बाद यहाँ पे अगर मैं DCB बैंक के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो यहाँ पे अगर आप तीन साल का FD करेंगे तो पाँच साल का करेंगे, जो interest rate है वो सेम है, जो कि है six point six zero percent per annum. और यहाँ पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है और DCB बैंक में भले ही आप तीन साल का FD करें या तो पाँच साल का करें, यहाँ पे भी आपको interest rate सेम मिलेगा, जो कि है seven point one zero percent. उसके बाद यहाँ पे अगर मैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है और यहाँ पे आप यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में तीन साल का FD करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं अगर आप पाँच साल का FD करना चाहते हैं तो आपको five point seventy five percent per annum का इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में FD करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको तीन साल के FD के ऊपर साढ़े पाँच परसेंट और पाँच साल के FD के ऊपर आपको five point seventy five percent per annum का इंटरेस्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में नॉर्मल पर्सन के FD के रेट में और सीनियर सिटीजन के FD के रेट में कोई भी डिफरेंसेस नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट बात कर ले अगर आरबीएल बैंक के FD के interest rate की, तो यहाँ पे अगर आप आरबीएल बैंक में FD करते हैं तो अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो यहाँ पे भले आप तीन साल का FD करें या तो पाँच साल का करें, जो interest rate है वो आपको सेम मिलेगा, जो कि है six point fifty five percent per annum. और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो यहाँ पे भी अगर आप आरबीएल बैंक में तीन साल का या तो पाँच साल का FD करेंगे तो जो interest rate है वो आपको सेम मिलेगा, जो कि है seven point zero five percent per annum का। उसके बाद यहाँ पे अगर हम idfc first bank के FD के interest rate की बात कर ले तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो यहाँ पे भी अगर आप तीन साल का या तो पाँच साल का FD करेंगे तो जो interest rate है वो आपको सेम मिलेगा, जो कि है साढ़े छः परसेंट। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो यहाँ पे भी आपको idfc first bank के अंदर तीन साल और पाँच साल के FD के ऊपर सेम इंटरेस्ट मिलता है, जो कि है सेवन परसेंट पर एनम का। उसके बाद यहाँ पे अगर हम bandhan bank के FD के interest rate की बात कर ले तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो आपको तीन साल के FD के ऊपर साढ़े छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं पे अगर आप पाँच साल का FD करते हैं तो आपको five point six zero percent per annum का इंटरेस्ट मिलता है। यानी कि यहाँ पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो आपको interest rate कम मिलता है। और यहाँ पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो आपको तीन साल के FD के ऊपर seven point twenty five percent का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो यहाँ पे भी आपको six point thirty five percent का इंटरेस्ट मिलता है, यानी कि पाँच साल के FD के ऊपर आपको कम इंटरेस्ट मिलता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं येस बैंक के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे भी अगर आप तीन साल का FD करेंगे तो पाँच साल का करेंगे तो नॉर्मल पर्सन के केसेस में आपको साढ़े छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो यहाँ पे भी आपको तीन साल और पाँच साल के FD के ऊपर सेम इंटरेस्ट ही मिलता है, जो कि है seven point twenty five percent per annum का। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं PNB बैंक के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो आपको तीन साल के FD के ऊपर साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं अगर आप पाँच साल का FD करते हैं तो आपको five point six zero percent per annum का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो आपको तीन साल के FD के ऊपर छः परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो six point one zero percent per annum का इंटरेस्ट मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं Federal बैंक के FD के interest rate की बात कर लूँ तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो भले ही आप तीन साल का FD करें पाँच साल का करें, जो interest rate है वो आपको सेम मिलेगा, जो कि है five point seven 6.25% पर एनम का। लेकिन यहाँ पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन है तो यहाँ पे अगर आप Federal बैंक में तीन साल का FD करेंगे तो आपको 6.25% पर एनम का इंटरेस्ट मिलेगा और पाँच साल का FD करेंगे तो 6.40% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं Post Office के भी FD की बात कर लूँ कि अगर Post Office में अगर आप FD करते हैं तो आपको कितना इंटरेस्ट मिलता है, तो यहाँ पे अगर आप एक नॉर्मल पर्सन है तो अगर आप तीन साल का FD करेंगे तो साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट, और यहाँ पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो आपको 6.70% का इंटरेस्ट मिल जाता है। और वहीं पे अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो आपको भी तीन साल के FD के ऊपर साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट, और वहीं पे अगर आप पाँच साल का FD करेंगे तो आपको 6.70% पर एनम का इंटरेस्ट मिल जाता है। तो नॉर्मली आपको जहाँ पे ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है वहीं पे आपको FD वगैरह करना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमने तकरीबन 14 डिफरेंट बैंक के FD के interest rate के बारे में डिस्कस कर लिया, जिसको आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। और यहाँ पे जो बैंक आपको FD पे ज़्यादा interest rate प्रोवाइड करती है आप उनके साथ में FD कर सकते हैं, या तो आप चाहे तो एक से ज़्यादा बैंक में भी FD कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप स्मॉल फाइनेंस बैंक में FD करना चाहते हैं तो मैं अपने आने वाले वीडियोस में ये भी डिस्कस करने वाला हूँ कि अगर आप स्मॉल फाइनेंस बैंक में FD करेंगे तो वो आपको FD के ऊपर कितना interest rate देते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल नोटिफिकेशंस ऑन करना है। तो यहाँ पे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने फैमिली, फ्रेंड और रिलेटिव के साथ में जरूर शेयर करना जिनको इस वीडियो की जरूरत है उनके साथ में। जय हिंद दोस्तों।